हेलो जी, गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। और आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि आज शाम के समय में में कैसी वीडियो आ रही है। तो सीन ये है ना, पहले कुछ आपसे इंपॉर्टेंट बातें करनी है और उसके बाद मैंने आज दिन भर क्या क्या किया, ज़्यादा समय तो नहीं मिल पाया ब्लॉग शूट करने का, लेकिन जितना भी किया वो आपके साथ शेयर करूँगा। तो सबसे पहले तो आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बातें करनी है, तो शुरू करते हैं। आजकल जो ट्रेंड चल रहा है यूट्यूब पे, खा अगर आप टीवी सीरियल देखते हैं, बिग बॉस ही छाया हुआ है हर कहीं, Bigg Boss OTT. और इस साल, पिछले साल के बजाय इस साल इसलिए ट्रेंड ज़्यादा चल रहा है ना, क्योंकि BiggbossOTT पे इस बार हमारी जो कम्युनिटी है, यूट्यूब कम्युनिटी, उसके दो मेंबर वहाँ पर गए हुए हैं, elvishyaadv और fhukrainsaan. तो ना एक अलग ही ऑरा चेंज हो रखा है, माहौल ही बदल रखा है, सब जगह पूरा माहौल चेंज हो रखा है। तो मैं भी आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो हमारी कम्युनिटी के जो दो मेंबर हैं, एल्विश भाई और fhukrainsaan, उन लोगों के लिए आप वोट ज़रूर करिए जियो सिनेमा ऐप पे जाके और दबा के वोटिंग करिए। वोटिंग मंडे तक है, दोपहर बारह बजे तक खुली रहेगी। जितना हो सके ना उनको जिताने की कोशिश करिए, जो भी जीते। लेकिन इस बार जो सीन रहेगा यूट्यूब कम्युनिटी का रहेगा, बाहर का माहौल ही कुछ अलग हो गया है बिग बॉस में। और जितनी हाइप है ना इस समय, डेली हज़ार वीडियोज़ बन रही हैं एल्विश भाई और fhukrainsaan को लेके। तो आप लोग भी ना अगर जियो सिनेमा पे बिग बॉस देखते हैं तो पे जाइए और दबा के वोट करिए, ताकि जो हमारी यूट्यूब कम्युनिटी के मेंबर हैं ना वो जीत सकें। बाकी ना दोस्तों, इतना भी आसान नहीं रहता है एक यूट्यूबर की लाइफ, इस स्टेज पर पहुंचना काफ़ी बड़ी बात है। जिस हिसाब से एल्विश भाई ने भी अपनी जर्नी शुरू करी थी, काफ़ी बुरे हालातों से जर्नी शुरू कर, शुरू करी थी और आज इस मुकाम पे है। तो हम लोग भी वोट कर रहे हैं, पूरी यूट्यूब कम्युनिटी उनके साथ है। यूट्यूब पर वीडियोज़ बनाना ये सब बहुत आसान लगता है, लेकिन इस पर जो मेहनत है ना, काफ़ी स्ट्रगलफुल रहती है एक यूट्यूबर की लाइफ। दस मिनट की वीडियो के लिए ना काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। और सबसे बड़ा इस बार सीन ये रहा ना कि यूट्यूब कम्युनिटी से दो वहाँ पर बिग बॉस इतने बड़े जो प्लेटफॉर्म है इस पर पहुँचे हुए हैं और फिनाले पे हैं, और लास्ट जो सीन बचा हुआ है ना, बस ट्रॉफी लेके आनी है। तो यही मेरा कहना था आप लोगों से। अगर आप देखते हैं तो जियो सिनेमा पे जाइए और वोट ज़रूर करिए, और जो भी जीते ना, लेकिन इतिहास चेंज हो जाएगा। यूट्यूबर्स की जो वैल्यू है उसको लोग समझेंगे अब इसके बाद। बाकी सभी लोग लगे हुए हैं सपोर्ट में। तो यही कहना था मेरा आप लोगों से एक छोटी सी बात, क्योंकि यूट्यूब कम्युनिटी की जहाँ पे बात होती ना, तो हम सब एक हैं, बहुत मेहनत होती है, चाहे क्रिएटर छोटा ही, किसी के एक हज़ार सब्सक्राइबर हो, किसी के दस लाख सब्सक्राइबर हो, बात एक ही होती है, मेहनत उतनी ही करनी पड़ती है। बस ये है ना, यूट्यूब की जर्नी धीरे धीरे शुरू होती है, बहुत वक्त लगता है और मेहनत तो बहुत होती है एक, एक वीडियो के लिए। तो मैंने तो वोट कर दिया है और आप लोग भी ज़रूर वोट कर लीजिए। और अगर ये वीडियो अपने पहाड़ के लोग देख रहे हैं, पहाड़ी आर्मी देख रही है ना, तो वोट ज़रूर करना हमारी यूट्यूब कम्युनिटी के मेंबरों के लिए। तो दोस्तों कैसी लगी बातें और क्या आप अपना ओपिनियन रखते हो, कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। और Biggboss OTT देखते हो तो भाई लोगों के लिए वोट ज़रूर कर दीजिएगा। ट्रॉफी कोई भी जीते, एल्विश भाई जीते या फुकरा भाई जीते, लेकिन आएगी हमारी यूनिटी में। ये हम सबके लिए प्राउड फील है, चाहे हम छोटे क्रिएटर हों या बड़े क्रिएटर, क्योंकि जो यूट्यूब की हाइप आज के डेट में है ना, नेक्स्ट लेवल। तो ये सीन तो हो गया। बाकी अगर आप दिन भर का ब्लॉग देखना चाहते हो तो आप देखिए इसके बाद ब्लॉग। आज दिन भर मैंने क्या किया, ज़्यादा मैं बता चुका हूँ कि ज़्यादा समय नहीं मिल पाया मेरे को ब्लॉग शूट करने का, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी हो रही थी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राम राम एंड की हालचाल, होप सब बढ़िया ही होगा मामला। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह बिष्ट स्वागत करता हूँ uttrakhand की खूबसूरत घाटी मुक्तेश्वर से एक और नए ब्लॉग में। तो सबसे पहले तो आज का आपको मौसम दिखाता हूँ और नज़ारे दिखाता हूँ कि कैसा मौसम बना हुआ है आज का। तो व्यू चेक कर लीजिए आज किस प्रकार का मौसम है हमारे मुक्तेश्वर घाटी में।
दोस्तों ये चेक करो आज का मौसम, बहुत प्यारा मौसम हो रखा है। रात को हो रखी है बारिश और इस समय ना जो घाटियों पे कोहरा था धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठ रहा है वो, और जिसकी वजह से ना सीन काफ़ी मस्त आ रहे हैं।
तो दोस्तों इस खूबसूरत मौसम के साथ अपने ब्लॉग की शुरुआत ही करते हैं और दिन की शुरुआत ही करते हैं। देखते हैं पूरा दिन अपना कैसा रहता है। और चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो अपने भाई को सपोर्ट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फ़िलहाल मौसम ठीक है ना, तो सीन ये होने वाला है, हम लोग तोड़ने वाले हैं आज भी नाशपाती, क्योंकि नाशपाती का काम चल रहा है आजकल, नाशपाती रही है थोड़ी बहुत। तो मम्मी पापा दोनों गए हैं खेत में, मैं भी जा रहा हूँ खेत की तरफ। जो अपना रूटीन है ना पहाड़ों का, उसको शुरू करते हैं, जो काम है छोटे मोटे उनको शुरू करते हैं। तो चलिए जी, पहाड़ों की लाइफस्टाइल आपके साथ शेयर करता हूँ। चलता हूँ खेतों की तरफ और दिखाता हूँ आपको प्यारे से सीन्स। तो दोस्तों ये चेक करिए हमारी मेहनत, खेत से तोड़ के ना घर पे ला चुका हूँ मैं अभी, दो तीन राउंड लगा लिए हैं, ज़्यादा वीडियो बनाने का मौका नहीं मिल पा रहा है। तो लगभग इतनी नाशपाती अभी तक तोड़ चुके हैं हम लोग जो खेतों से, घर भी ला गया हूँ मैं। बैकग्राउंड में ना सीन काफ़ी मस्त आ रहे हैं, सोच रहा हूँ एक छोटा सा हाइपर लैप लगा लूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि बादल इतने प्यारे से मूव हो रहे हैं ना। कितना प्यारा नज़ारा है सामने का, देख रहे हो। बरसातों के समय में ऐसा नज़ारा देखने को मिलता है। बारिश नहीं हो रही है आज, लेकिन मौसम काफ़ी सुहावना है। और इस तरफ सीन चेक करो, इस तरफ बादल नीचे उतर रहे हैं घाटियों में, कोहरा ही है एक प्रकार का, लेकिन सीन्स काफ़ी मस्त आ रहे हैं।
दोस्तों दो मिनट में ना पूरी घाटी भर गई है कोहरे से, देख रहे हो। यही सीन रहता है पहाड़ों का। और आजकल का मौसम तो ऐसा होता है ना, कुछ पता नहीं, कभी भी पल भर में चुटकियों में मौसम बदलता है आजकल।
फ्रेंड मौसम तो आप लोगों ने चेक कर लिया, पूरी वैली भर चुकी है कोहरे से और ऐसे मौसम में ना बारिश आने के चांसेस रहते हैं और हो सकता है बारिश भी शुरू हो जाए। वैसे भी दो चार दिन अलर्ट बता रखा है मौसम विभाग ने, डेली बारिश देखने को मिल रही है। पूरे दिन तो नहीं हो रही, अलग अलग सीन हो रहा है, कभी दोपहर में हो जा रही है, कभी सुबह के टाइम में हो जा रही है। आज अभी तक बारिश नहीं हुई है। जिस प्रकार से अभी मौसम बन गया, पक्का लग रहा है कि बारिश होगी। और समय भी करीब साढ़े ग्यारह का हो चला है और लगभग लगभग नाशपाती जो थी, एक पेड़ रहा हुआ था, वो हमने तोड़ लिया।
तो मैं लास्ट राउंड लेने के लिए जा रहा हूँ खेतों की तरफ और पूरा मौसम चेक करो फ्रेंड, पूरा कोहरा।
इस पूरे खेत में लगा रखी है पत्ता गोभी की फसल और ना कुछ दिनों में इसकी भी गुड़ाई करनी हो जाएगी। काम बहुत होता है पहाड़ों में। और ये चेक करो दोस्तों, जिस पेड़ से हम लोग नाशपाती तोड़ रहे थे, ये है बड़ा सा पेड़ नाशपाती का। दो प्रकार की नाशपाती होती है, मम्मी पापा दोनों लगे हुए हैं। मेहनत बहुत होती है दोस्तों और पहाड़ों में ना काम करना ही पड़ता है। हम लोग नहीं करेंगे तो करेगा कौन। देख रहे हो पेड़। और दोस्तों ये सीन चेक करो, यहाँ पे भाई लगा हुआ है ककड़ी के पौधे लगाने में। हमारे पहाड़ों में ना ककड़ियाँ होती हैं, खीरा नहीं होता है, तो इस काम को भाई कर रहा है यहाँ पे। ये देख रहे हो, ये सारे पौधे ना ककड़ी के हैं और इसके बाद इन पे लकड़ियाँ भी गाड़ी जाएंगी जिससे इसकी बेल फैल सके और बढ़िया ककड़ी की पैदावार हो। भयंकर बहुत ही लगा रखी है। तो चलो जी फाइनली ना काम ख़त्म करके मम्मी पापा भी आने लगे हैं घर की तरफ को। मेहनत होगी सुबह से आज तो।
और गाइस इस तरीके से बेल जाती है ककड़ियों की। अभी तक केवल इन पर फूल आ रहे हैं। देखो एक भी ककड़ी नहीं लगी है इतनी बड़ी बेल में अभी तक।
फ्रेंड्स शाम का वक्त है ना, करीब साढ़े पाँच बजे इस समय और मौसम एकदम से अजीब हो रखा है। मैं लगा हुआ हूँ नाशपाती वगैरह ढोने में, सो ब्लॉग शूट नहीं कर पाया क्योंकि मौसम एकदम से अजीब हो रखा है। ऐसे में ना हम लोगों ने यही सोचा कि जल्दी जल्दी नाशपाती ढो लेते हैं क्योंकि
बारिश आ गई तो फिर मौका जो है ना ख़राब हो जाता है। वैसे भी पहाड़ों में जैसी दिक्कतें होती हैं आप तो समझते ही हो। और ना एक बार ही मौसम दिखा रहा हूँ मैं आपको, मौसम देख लीजिए, इस प्रकार का मौसम बना हुआ है। तो जल्दी जल्दी करना पड़ेगा यार। और जैसे ही रोड पे पहुंचा लेता हूँ ना इसको, उसके बाद मिलता हूँ आपसे ब्लॉग में। तो जो पहाड़ों से है ना वो अगर मेरी वीडियो देख रहा है देख रहा होगा तो वो समझ रहा होगा, क्योंकि पहाड़ में कैसी लाइफस्टाइल होती है। जो जानते हैं वो जानते हैं बॉस। बाकी आप मौसम चेक करिए, इसी मौसम की वजह से फटाफट काम करना पड़ रहा है, तो ब्लॉग शूट नहीं कर पा रहा हूँ मैं। और फ्रेंड ये वो जगह है जहाँ पर हम माल ढो रहे हैं रोड पे। आज माल उतना नहीं है और थोड़ा सा यहाँ पे रोड भी ख़राब हो रखी है, नीचे की तरफ पानी भरा हुआ है। और मौसम कुछ ऐसा हो रखा है, साथ दे दिया मौसम ने, काम हो गया चलो। तो चलिए जी, धीरे धीरे ना अंधेरा भी शुरू हो चुका है, कोहरा आ गया है घाटियों में, सभी जगह पूरी तरीके से दिखना बंद हो चुका है, घना कोहरा छाया हुआ है।
तो दोस्तों कुछ ऐसा सीन था आज का। आज ज़्यादा ब्लॉग शूट नहीं कर पाया क्योंकि काम बहुत ज़रूरी हो गए थे। नाशपाती भी फाइनल करनी थी, खेतों में सड़ रही है, गिर रही है, क्योंकि बारिशों का सीज़न है ना, तो यही सीन रहा दिन भर। तो इस छोटी सी वीडियो को मैं यहीं पे एंड करना चाहूँगा। उम्मीद करता हूँ थोड़ी सी बहुत आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, और पसंद आई है ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर ज़रूर कर दीजिए, और चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो अपने पहाड़ी भाई को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलता हूँ दोस्तों जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा, बाय।